सो हेलो एवरीवन, तो ये थंबनेल देख के हो सकता है आपको थोड़ा वियर्ड लग रहा हो, बट ये वीडियो देखने के बाद बिल्कुल भी वियर्ड नहीं लगेगा और आप समझ जाएंगे कि क्यों दिल्ली पुलिस जो है सांता क्लॉस बन चुका है और ये कितने सारे गिफ्ट्स लाया है। ये गिफ्ट्स दिखाने के लिए मुझे आपको ले चलना होगा एसएससी के एग्ज़ाम कैलेंडर में, तब आप समझ जाएंगे कि क्यों दिल्ली पुलिस जो है सांता क्लॉस का रूप उसने ले लिया है और वो आपको गिफ्ट्स पे गिफ्ट्स देगा। ठीक है, तो चलिए जल्दी से चलते हैं एसएससी के एग्ज़ाम कैलेंडर पे। तो ये है आप लोगों का इस बार का एसएससी का exam calendar for the year 2021-2022। ठीक, अब यहाँ पे आप डायरेक्टली फिफ्थ पॉइंट पर आइए। ठीक, यहाँ पे तो आपको पता है सीएचएसएल एग्जाम अभी कुछ दिन में शेड्यूल्ड है और आपका एमटीएस एग्जाम अगले महीने यानी जून में शेड्यूल्ड है। बट यहाँ पे मैं आपको पॉइंट नंबर फिफ्थ पे फोकस डालना चाहता हूँ। Recruitment of head constable ministerial and Delhi police, 17 मई को नोटिफिकेशन, यानी कि कल आएगा इसका नोटिफिकेशन, डेट ऑफ एडवर्टीजमेंट। 16 जून इसकी लास्ट डेट होगी, सितंबर में इसका एग्जाम होगा। ठीक है, यानी कि 17 यानी कल को इसका एडवर्टीजमेंट नोटिस आएगा। Recruitment of constable driver in Delhi police 27 जून को, यानी कि जस्ट अगले महीने इसका नोटिफिकेशन आएगा, अक्टूबर में इसका एग्जाम होगा। Recruitment of head constable AWO TPO in Delhi police 4 जुलाई को, यानी कि जस्ट उसके अगले महीने इसका भी नोटिफिकेशन आ जाएगा और इसका एग्जाम होगा नवंबर में। फिर उसके बाद जस्ट अगले महीने sub inspector in Delhi police का इन सीएपीएफ नोटिफिकेशन आ जाएगा और इसका एग्जाम होगा दिसंबर में। फिर उसके अगले से अगले महीने यानी कि अक्टूबर में आ जाएगा MTS civilian in Delhi police और इसका एग्ज़ाम होगा फरवरी में। उसके बाद 9 जनवरी को, यानी कि उसके दो, दो से तीन महीने बाद recruitment of constable in Delhi police, ये आ जाएगा आपको 9 जनवरी का नोटिफिकेशन और एग्ज़ाम होगा इसका मई में। समझ रहे हैं? तो यहाँ पे जितने भी मैंने आपको अभी एग्जाम्स बताया, आपने दिल्ली पुलिस सब में कॉमन पाया होगा, चाहे वो कांस्टेबल हो, ड्राइवर हो, हेड कांस्टेबल हो, सब इंस्पेक्टर हो, सबकी वैकेंसीज़ हैं और इसी साल में सबकी वैकेंसीज़ हैं। अगर हम हेड कॉन्स्ट ये आपका कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव जो कि अगले साल के जस्ट पहले ही महीने में, ठीक है, और दूसरे वीक में ही आपको वैकेंसी देखने को मिल जाएगी। तो चलो मैं इसको इसी साल में कंसिडर कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हो कितनी सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं आपके पास। और इंपॉर्टेंट ही इसलिए सांता क्लॉज मैंने इसलिए बोला because इनमें से सांता क्लॉज वैसे भी हर साल आता है वो तो, लेकिन दिल्ली पुलिस ही आप समझ लो इनमें से काफ़ी सारी ऐसी वैकेंसीज़ हैं जो सालों से नहीं आई हैं। जैसे हेड कांस्टेबल की बात करें तो 7-8 साल से इनका कोई आता पता ही नहीं था। तो अब समझ सकते हो कि 7-8 साल बाद ये अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है और ये आगे मिलेगी या नहीं मिलेगी आपके इस प्रिपरेशन फेज़ में बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है कि आपको फिर से वैकेंसीज देखने को मिलेंगी, ना के बराबर है। समझ रहे हो आप, 7 से 8 साल बाद आपको ये वैकेंसीज देखने को मिल रही है, आगे कब देखने को मिलेंगी तो इसका कोई क्लैरिटी नहीं है। तो इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ कि ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। अब हेड कांस्टेबल मिनिस्टीरियल, पहले तो मैं तुम्हारा एक एक चीज़ सुनते रहना ध्यान से, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला आपके लिए। तो अगर आप ज़रा सा भी इंटरेस्टेड हैं दिल्ली पुलिस के लिए तो ठीक है, और बिल्कुल आपको इंटरेस्टेड होना चाहिए। और इसके रिगार्डिंग जो एलिजिबिलिटी मांगा है वैसे तो हेड कांस्टेबल मिनिस्टीरियल और ए डब्ल्यू ओ, इसके रिगार्डिंग मैंने न जाने कितने वीडियोस बनाए अभी कुछ पिछले वीक तक तक अगर हम बात करें, अगर आप प्लेलिस्ट जाके चेक करोगे चैनल पे दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसमें मैंने सारे वीडियोस बताए हैं, एलिजिबिलिटी, ठीक है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा और आपकी सैलरी कितनी होगी, एग्जैक्ट सैलरी स्लिप दिखाई है, वो तो आप देख के एकदम मोटिवेटेड हो जाओगे, ठीक है। इनिशियली मैं आपको बता देता हूँ, इनिशियल अराउंड चवालीस से पैंतालीस हज़ार सैलरी है इनिशियल आपका इन हैंड सैलरी बता रहा हूँ, मिनिस्टीरियल और ए डब्ल्यू ओ का, ठीक है। तो ये मिनिस्ट्रियल और ए डब्ल्यू के सारे मैंने वीडियोस बना रखे हैं, वो आप देख सकते हो, उसमें सारे सारी चीज़ें मैंने आपको एक्सप्लेन की है। और मुझे पता है कि अभी ये आप में से कुछ लोगों को इसके बारे में पता होगा और काफ़ी सारे लोगों के मन में काफ़ी सारे तरह के डाउट्स होंगे, जैसे कि क्या हम इस स्टेट से हैं, क्या हम इसके लिए डाल सकते हैं फॉर्म दिल्ली पुलिस के लिए। सबसे पहले तो इसी डाउट का आंसर देते हो, बिल्कुल डाल सकते हो। और आपके जितने भी डाउट्स हैं, कुछ भी आपके मन में डाउट हो, आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर देना, मैं फर्दर वीडियोस में इसको क्लियर कर दूंगा। मुझे नहीं पता आपके मन में क्या डाउट है, बट ये डाउट तो अगर आपके मन में है कि दिल्ली पुलिस में क्या हम इस स्टेट से हैं तो भर सकते हैं, बिल्कुल भर सकते हैं। ये ऑल इंडिया वैकेंसी है और ऑलमोस्ट हर जगह, हर स्टेट में, हर ऑलमोस्ट हर सिटी में जहाँ पे आपका एस एस सी एग्जाम लेता है वहाँ पे ये आपका एग्जाम कंडक्ट होगा। Because अभी तक दिल्ली पुलिस लेता था इनके एग्जाम्स, बट इस बार से एस एस सी को ये पूरा टेंडर दिया गया, तो एस एस सी इन सबको कंडक्ट करवाएगा। और बाकी हर एक चीज़ के रिगार्डिंग, जैसे कि अगर मैं बात करूँ मिनिस्ट्रियल और ए डब्ल्यू को मैंने डीप में कवर कर रखा। मिनिस्ट्रियल का तो कल ही इसका नोटिफिकेशन आने वाला है, आप ध्यान से सुनना जो मैं बताने वाला हूँ। ये वीडियो बनाने का पर्पज़ सिर्फ आपको इसके रिगार्डिंग अवेयर करना नहीं था, because aware तो मैं पहले भी कर चुका था और अवेयर, लेकिन इसके सबके रिगार्डिंग मैंने अवेयर नहीं किया था। अवेयर करना एक पर्पस है, बट दूसरा जो मेन पर्पस है मेरा इस वीडियो के थ्रू वो ये है कि अगर आप इसके लिए सीरियस हैं, सीरियस एस्पिरेंट्स की मैं बात कर रहा हूँ, और अगर आप एग्ज़ाम क्रैक करना चाहते हैं तो कल यानी कि जब ये नोटिफिकेशन आएगा आपका हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का, तभी मैं आप लोगों के लिए अनाउंसमेंट करने वाला हूँ फ्री बैच का, ठीक है। और ये बैच अगर आप इसमें रेगुलर रहते हो, ये यूट्यूब में ही सारा पूरा बैच चलेगा, मैं आपको बता दूं। और ये आप खुद कंपेयर कर लेना, जो काफ़ी जो पेड बैचेस हों और कहीं से भी आप इसको कंपेयर कर लेना, आपको वे बेटर मिलेगा। और ये बैच के थ्रू जो टारगेट है वो है मैक्सिमम नंबर ऑफ सेलेक्शंस, और वो दे के ही रहेंगे, ठीक है। Delhi police head constable ministerial पहला टारगेट है, फिर ए डब्ल्यू ओ जैसे जैसे आपके नोटिफिकेशन आते जाएंगे। अगर आप किसी के लिए भी सीरियस हैं तो मैं आपको बता दूं कि कल मैं पूरा अनाउंसमेंट करने वाला हूं। मैथमेटिक्स हो गया, रीजनिंग हो गया, जीके हो गया, कंप्यूटर हो गया, सारे सब्जेक्ट्स के रिगार्डिंग मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे कैसे आपको इस चैनल पे क्लासेस मिलेंगी। और सिर्फ क्लासेस नहीं बल्कि प्रैक्टिस का भी आपका जुगाड़ है कि आप में से काफ़ी लोगों का ये रहता है क्वेरी कि हमने ठीक है थ्योरी तो पढ़ लिया बट अब प्रैक्टिस कहाँ से करें, तो प्रैक्टिस के लिए भी आपको कहीं नहीं जाना पड़ेगा, प्रैक्टिस का भी सोल्यूशन आपको यहाँ पर मिलेगा। अलग से इसके लिए आपका ग्रुप बनाया जाएगा जितने भी सीरियस एस्पिरेंट्स होंगे उनके लिए। और बिल्कुल चिंता मत कीजिए, आपसे एक रुपये तक चार्ज नहीं किया जाएगा, ठीक है, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स हैं जो उसकी मार्क खा चुके हैं, ठीक है। और ये देखो, ये आप सोच के मत चलना कि हम जब कोई बैच कोई स्टार्ट करेगा तब हम बैच लेंगे, तब प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे। प्रिपर एसएससी में आपको पता है कि देखो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, सबको पता चल जाएगा धीरे धीरे, ठीक है। नहीं पता चलेगा तो उसके हाथ से अपॉर्चुनिटी गई। लेकिन ये बात तो आपको भी पता है कि ऑनलाइन के इस माहौल में किसी से कोई बात एकदम अछूती नहीं रहती, सबको पता चल जाता है, ठीक है। तो कंपटीशन भी ज़्यादा होगा क्योंकि इतने सालों बाद वैकेंसीज आ रही है और इतनी बढ़िया ये जॉब है। हेड कांस्टेबल की खा, खास कर अगर मैं बात करूँ, एकदम एक नंबर जॉब है। पहले तो आप कमेंट में बताइए कि आप किस जॉब के लिए इसमें से जो है सीरियस हैं, head constable ministerial, A W O या फिर सब इंस्पेक्टर, ड्राइवर या फिर आ, जो कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव या फिर एम टी एस, वो आप कमेंट में बताइएगा। बट अभी तो मैं आपको मिनिस्ट्रियल के रिगार्डिंग एकदम अवेयर करना चाहता हूँ, ठीक है। और ये आपको भी पता है कि इसमें कंपटीशन ईजी नहीं होगा क्योंकि इतने साल बाद वैकेंसी आ रही, कब आएगी पता नहीं है, और जॉब प्रोफाइल इतनी बेहतर है कि इसमें कोई भी मौका नहीं गंवाना चाहेगा। मैं ऐसे एस्पिरेंट, मैं ऐसे पर्सनली स्टूडेंट्स को जानता हूँ जो लेखपाल में अभी सर्व कर रहे हैं, बट वो मिनिस्टीरियल का एग्ज़ाम देंगे just to switch their job. इतना अच्छा इसका जॉब नेचर है, ठीक है। तो इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ कि आपको एक भी दिन प्रिपरेशन में डिले नहीं करना। ये नहीं कि जब जून में या फिर जुलाई में किसी का बैच आएगा तब हम खरीदेंगे, तब हम पढ़ाई करेंगे, नहीं। फ्रॉम the day it's अभी से अभी से आप प्रिपरेशन स्टार्ट करो, तभी मैं बिल्कुल भी डिले नहीं करूँगा। जो आपका बैच स्टार्ट होगा वो एटीन्थ मई से आप लोगों का बैच स्टार्ट होगा। मोस्ट प्रॉब्ली 99% चांसेस हैं कि आप लोगों का जो बैच है वो 18 तारीख यानी कि कल आप लोगों का नोटिफिकेशन आएगा और परसों से आपका पूरा क्लासेस फुल ऑन स्टार्ट हो जाएंगे। और कल ही मैं आपको बता दूंगा कि कैसे कैसे आपको इस चैनल पर क्लासेस मिलेंगी। सब कुछ प्री प्लान्ड है कि कौन से दिन में कितने दिन में कौन से चैप्टर ख़त्म करवाना है, कैसे रिवीजन करवाना है, कैसे प्रैक्टिस करवाना है, कब प्रैक्टिस करवाना है, वो सारी चीज़ें प्री प्लान्ड है। और कितने सब कौन से सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं कंप्यूटर की बात कर लूँ, 10 नंबर का ही आना है, तो उसमें हमें उतना फोकस नहीं करना जितना हमें बाकी सब्जेक्ट्स पे फोकस करना जहाँ 20 और 25 नंबर जिनका वेटेज है। तो उसी हिसाब से उन क्लासेस को प्लान भी किया गया है कि जितनी इसकी ज़रूरत है उतना ही, ऐसा नहीं कि बस डेली चल रहा है, ठीक है। क्योंकि आपको ही पता है कि लिमिटेड कंटेंट आपको फ़ायदा करेगा एग्जाम में। सब कुछ पढ़ लेने से सिलेक्शन नहीं होता। लिमिटेड कंटेंट जो एग्जाम रेलेवेंट कंटेंट है उसको बार बार पढ़ने से आपका सिलेक्शन होगा। खैर ये सारी चीज़ें मैं आपको कल बताऊंगा जब पूरा इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का तब। और क्योंकि ये सारे एग्जाम्स बैक टू बैक लगे हुए हैं, कहने का मेरा मतलब ये है कि अगर आपकी प्रिपरेशन अच्छी हुई, शानदार हुई, तो बैक टू बैक सारे एग्जाम्स निकलेंगे। अगर प्रिपरेशन बहुत ही बेकार हुई, बिल्कुल अच्छी नहीं हुई, तो एक भी एग्ज़ाम नहीं निकलेगा। ये चीज़ को ध्यान रखना। और अगर एकदम बीच में नहीं रहना चाहते हो कि अरे यार कट ऑफ थोड़ा सा वो कम चला जाए तो सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा एकदम बाउंड्री लाइन पे नहीं रहना चाहते हो, तो अपनी प्रिपरेशन को आर या पार टाइप आपको बनाना पड़ेगा। अगर ऐसी प्रिपरेशन बनाते हो तो ये तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि एक ना एग्जाम तो निकलेगा ही। मिनिस्ट्रियल नहीं निकलेगा तो ए डब्ल्यू ओ, ए डब्ल्यू ओ नहीं निकलेगा तो फिर आपका ड्राइवर, ड्राइवर के लिए अगर मान लें एलिजिबल नहीं है तो आप कांस्टेबल है, एम टी एस है, फिर हेड कांस्टेबल। अगर प्रिपरेशन एकदम शानदार हुई तो सारे एग्जाम्स भी निकलेंगे, लेकिन वो आपके पे डिपेंड करता है कि आप उसमें कितना एफर्ट डालने के लिए तैयार हो।
यहाँ पे आपकी क्लासेस चलेंगी फुल ऑन, वो ब्रेक नहीं होगा, बट आपको भी अपने तरफ से सेल्फ स्टडी करनी होगी। अब यहाँ पे मैं उसके बारे में डीप में ज़्यादा नहीं जाता हूँ, बस अगर आपका कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर देना। और जितने भी मैंने अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में बताया आप खुद ही देख सकते हो, इसे पूरे एग्जाम कैलेंडर में मोस्टली आपको दिल्ली पुलिस ही देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे तो एम टी एस खत्म हो जाएगा जून में, उसके बाद पूरा जो है दिल्ली पुलिस हावी हो जाएगा। Delhi police, Delhi police, Delhi police, ठीक है, दिल्ली पुलिस। तो कितना दिल्ली पुलिस यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा हावी हुआ है, तो इस वजह से आपको भी हावी हो जाना है। और एक ना ए, इस आपके पास ये बोल सकते हो कि ये ईयर में गोल्डन अपॉर्चुनिटी, ये सांता क्लॉस आया है, तो इससे आपको एक ना एक गिफ्ट तो लेना ही है, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में कल, यानी कि दिल्ली पुलिस जब हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का नोटिफिकेशन आएगा। बाकी अगर आपका कोई डाउट होगा तो मैं आप आज ही आप लोगों के वो डाउट्स क्लियर कर दूंगा, ताकि आगे आपके कोई डाउट्स ना बचें, बस आपकी प्रिपरेशन होनी चाहिए, ठीक है। वीडियो अगर पसंद आई तो इसको लाइक करके इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के थ्रू, because उनको भी इसके बारे में पता होना ज़रूरी है, ठीक है। क्योंकि अगर आपका फ्रेंड सर्कल सही होगा तो ये मान के चलिए कि सबका सिलेक्शन एक साथ होगा, नहीं तो किसी का नहीं होगा। तो उन्हीं के साथ शेयर कीजिएगा जो सीरियस हों और आपको लगता है कि वो आपकी प्रिपरेशन जर्नी में आपकी हेल्प कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिएगा। धन्यवाद।